हेलो दोस्तों, मैं कृति आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ घी बनाने का तरीका। बहुत ही आसान तरीका है, इसे आप अपने घर में आसान तरीकों से बना सकते हैं। चलिए इस Recipe को बनाने की विधि शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी Recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। बेल आइकन को दबा दें। बेल आइकन दबा देने से सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगी। घी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे करीब 10 दिन के मलाई को जमा कर लिया है। ये घर का मलाई है, जो दूध लेते हैं उसके ऊपर जो छाली आती है, मलाई आती है, मैंने उसे फ्रिज में रख रख के जमा किया है। उसमें थोड़ा सा दही डाल दे तो घी बहुत अच्छे तरीके से निकल जाएगा। सारे मलाई को मैंने एक मैसर के सहायता से इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है। इसे 2 से 3 मिनट तक ही मिलाएं तो आपको लगेगा कि इसमें से पानी निकल रहा है। ये देख सकते हैं आप, 2 से 3 मिनट के अंदर सारा मक्खन अलग हो जाएगा। फिर हम इसे फ्रिज में डाल देंगे और 1 घंटे फ्रिज में डालने के बाद इसे ठंडे पानी से धो देंगे। ये देखिए किस तरीके से निकल गया है ये मक्खन। अब इसे कढ़ाई में डाल के हम गरम करते हैं। इसे कढ़ाई में डालने के बाद हमेशा कलछी से चलाते रहें, नहीं तो ये चिपक जाएगा कढ़ाई में और घी अच्छी तरीके से नहीं निकल पाएगा। हम इसे चलाते रहेंगे। 10 से 12 मिनट चलाने के बाद इसमें से अपने आप घी निकल जाएगा। ये देखिए, 10 से 12 मिनट चलाने के बाद घी बन चुका है। अब इसे हम लाल होने तक पकाएंगे। ये गोल्डन हो जाए, आपको इसमें से खुशबू निकल के आने लगेगी तो हमारा घी बन गया है। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। फिर इसे छन्नी से छान के एक बर्तन में रख लेते हैं। आपको मेरी ये ट्रिक टिप्स कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। आप लोगों से मैं फिर मिलती हूँ एक नई Recipe के साथ, एक नई किचन टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। मेरी इस वीडियो को देखने के लिए thank you दोस्तों।